Hello everyone, this is Shivangi और आज हम लोग सिस्टम मेंटेनेंस में यूनिट फाइव प्रिंटर्स के बारे में पढ़ेंगे। प्रिंटर्स किसे कहते हैं, प्रिंटर्स के कितने टाइप्स होते हैं, तो आपको मैं बता दूँ ये एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछता है, आपके प्रिंटर्स के टाइप्स के बारे में पूछेगा, उसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस क्या हैं, तो ये चीज़ आपसे पूछ सकता है एग्ज़ाम में। और ये आपके यूनिट फाइव में है, तो ये पूरा थ्योरी पेपर है, तो आप लोग इसको अच्छे से नोट्स को बनाओगे। तो मैं एक बार रिमाइंड करवा दूँ, प्रीवियस क्लास में हम लोग मदरबोर्ड के ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़े थे, रैम स्लॉट क्या होता है, बायोस क्या होता है, वो सब हम लोगों ने देखा था। और मदरबोर्ड के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स हैं उसको वन बाय वन हम लोग डिस्कस किए थे। तो आज हम लोग प्रिंटर्स और उसके टाइप्स को देखेंगे। तो सबसे पहले what is printer, printer होता क्या है? तो printer क्या है ये आप लोग मार्क कर लो, हो सकता है ये आपके ऑब्जेक्टिव में आए। Printer are output device, ध्यान रखेंगे, printer are output device use to prepare permanent output device on paper. ठीक है, printer can be divided into two main categories. Printer uh, कितने पार्ट्स में डिवाइड होते हैं? दो। देखते हैं। Printer first one is impact printer, second one is non impact printer. Okay, तो printer मेरा दो पार्ट में डिवाइड होता है, first one is impact, second one is non impact. अब इम्पैक्ट के कितने पार्ट है? इम्पैक्ट के दो पार्ट होते हैं, एक होता है कैरेक्टर printer और एक होता है लाइन printer. कैरेक्टर printer और लाइंस printer. ठीक है, तो कैरेक्टर printer के क्या है, उसके क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं, या फिर उसको टाइप्स भी आप बोल सकते हो। Types dot dot matrix is a types of character printer और लाइक कैरेक्टर printer और एग्जाम्पल ऑफ कैरेक्टर printer. ठीक है, तो मेरे printer जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, इम्पैक्ट, नॉन इम्पैक्ट। इम्पैक्ट के दो टाइप होते हैं, कैरेक्टर और लाइन, और कैरेक्टर के एक टाइप होते हैं जो कि क्या है, Dot matrix. और आप एग्जाम्पल भी ले सकते हो Dot matrix. तो यहाँ पे आप इम्पैक्ट printer में जो दो टाइप देख रहे हो, कैरेक्टर printer और लाइन printer, इसके नाम से ही हम लोग समझ पा रहे हैं। कैरेक्टर printer मतलब वन बाय वन कैरेक्टर को प्रिंट करता है, और इसमें क्या है, लाइन printer ये एक बार में पूरे लाइन को प्रिंट करता है। तो ये बात की बात है। तो सबसे पहले आज हम लोग का फर्स्ट टाइम है ये इम्पैक्ट printer के साथ कैरेक्टर printer और उसी के साथ Dot matrix किसे कहते हैं, इसके स्ट्रक्चर कैसे होते हैं और उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को आज स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं what is impact printer. In this hammer or pin strike against a ribbon and paper to print the text. इसमें क्या होता है, एक आपका printer में आप इंक डालते हो, ठीक है, तो इंक जो है वो किस पे आता है? रिबन के ऊपर पड़ता है। स्ट्रक्चर के बारे में मैं बता रही हूँ कि आप जब printer में इंक डालते हो तो इंक किसके ऊपर गिरता है? रिबन के ऊपर गिरता है। और जो हैमर होता है वो हैमर क्या करता है, जैसे जैसे आप वन बाय वन लाइन को प्रिंट करोगे वो हैमर, अ, क्या करता है, उस रिबन के ऊपर बार बार स्ट्राइक करता है। स्ट्राइक करने से क्या होता है, जो भी टेक्स्ट होते हैं वो आपके पेपर के ऊपर छप जाता है। Clear? This mechanism is known as electromechanical mechanism. ठीक है, इसको हम लोग ध्यान रखेंगे। ये जो मेरा हैमर उस रिबन के ऊपर स्ट्राइक करता है जिससे मेरा टेक्स्ट प्रिंट हो जाता है, उसको क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोमैकेनिकल मैकेनिज्म। ठीक है, क्लियर? तो <clears throat> impact printer में मैं फिर से बता दूँ, इसमें हैमर होते हैं और पिन भी होते हैं, हैमर भी और पिन भी। वो किसके ऊपर स्ट्राइक करता है? रिबन के ऊपर स्ट्राइक करता है। और रिबन के ऊपर क्या होता है? इंक लगा होता है, इंक लगा होता है जिससे मेरा टेक्स्ट वो प्रिंट हो जाता है। तो बार-बार हैमर और पिन रिबन के ऊपर स्ट्राइक करता है जिससे मेरा टेक्स्ट प्रिंट हो जाता है। इस मैकेनिज्म को क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोमैकेनिकल। ठीक है, ये कितने टाइप्स के होते हैं इम्पैक्ट? दो टाइप के। अब इसको वन बाय वन स्टडी करेंगे। तो इम्पैक्ट printer के दो टाइप होते हैं, एक कैरेक्टर printer और एक होता है लाइन printer. तो हम लोग सबसे पहले आज कैरेक्टर printer के बारे में देखते हैं। It prints only one character at a time. एक टाइम में ये क्या करते हैं, एक ही कैरेक्टर को प्रिंट करता है। It has relatively slower speed. इसका स्पीड क्या होता है? स्लो होता है। तो मैं एक एग्जाम्पल दे दूं, जिस तरह हम लोगों ने टाइप मीटर देखे हैं जिसके ऊपर एक एक बार जो हम लोग एक कैरेक्टर डालते हैं एक टाइम में, तो वो एक कैरेक्टर उस पेज के ऊपर प्रिंट होता है। ठीक है, तो कैरेक्टर printer नाम से ही है, ये एक टाइम में ये एक ही कैरेक्टर को प्रिंट करता है। इसकी स्पीड स्लो होते हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल हम लोग देखें और इसके टाइप्स को हम लोग प्रीवियस ग्राफ से या ट्री से हम लोग देख सके हैं कि इसका एग्जाम्पल क्या है, Dot matrix printer. क्लियर? अब हम लोग Dot matrix printer को डिफाइन करेंगे। तो अभी तक हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा? Printer क्या है मेरा? एक आउटपुट डिवाइस है जो कि परमानेंट आउटपुट हमारे एक पेपर के ऊपर प्रिंट करके दे देता है। Printer के दो टाइप होते हैं, impact printer and non impact printer. Impact printer क्या होता है? इसमें हैमर और पिन होते हैं जो कि बार-बार रिबन के ऊपर स्ट्राइक करता है, उससे मेरा टेक्स्ट पेपर के ऊपर छप जाता है। ठीक है, इस मैकेनिज्म को क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोमैकेनिकल मैकेनिज्म। तो इम्पैक्ट printer के दो टाइप होते हैं, कैरेक्टर printer और लाइन printer. कैरेक्टर printer के बारे में हम लोग अब स्टडी कर रहे हैं। कैरेक्टर printer में क्या होता है, ये एक टाइम में एक ही printer कैरेक्टर को प्रिंट करता है। इसकी स्पीड स्लो होते हैं और इसका एग्जाम्पल क्या है या फिर टाइप भी बोल सकते हैं। इसके एग्जाम्पल, इसकी टाइप और इसके जैसा वर्किंग स्ट्रक्चर किसका है, Dot matrix printer का। ठीक है, Dot matrix printer. अब हम लोग उसको स्टडी करते हैं, ये Dot matrix printer क्या है। It print character as a combination of dot. ठीक है, इसमें क्या होते हैं, कैरेक्टर को जो वो प्रिंट करता है, सपोज ए हुआ, बी हुआ, सी हुआ, ये सब मेरा क्या है, कैरेक्टर है। तो सबसे पहले ये डॉट को ड्रॉ करता है, फिर डॉट को एक साथ मिला के इसका एक कैरेक्टर बनता है। ठीक है, सबसे पहले क्या होता है, इसमें डॉट का क्रिएशन होता है, फिर सारे डॉट को कंबाइन करके एक कैरेक्टर का निर्माण होता है। समझ आया? It prints character as a combination of dot. Suppose हम लोग ए का यहाँ पे मैं एग्जांपल लेती हूँ, जैसे ए को प्रिंट करना है, ठीक है, ए को प्रिंट करना है तो ये क्या होगा, पहले ये, पहले ये डॉट का क्रिएशन करेगा। ठीक है, डॉट का क्रिएशन करने के बाद ये सारे डॉट को एक साथ कंबाइन कर देगा, तो उससे क्या हो जाएगा, डॉट को कंबाइन करने से एक कैरेक्टर क्रिएट हो जाएगा मेरा। Clear? Dot matrix printer are most popular among serial printer. क्या है मेरा, इससे मेरा एक चीज और क्लियर हुआ, dot matrix printer is a serial, also a serial printer. ठीक है, these have a matrix of pin on the print head of a printer which form the character. इसमें क्या होता है, इस printer के ऊपर, हेड के ऊपर, हेड के ऊपर जैसे मैंने इम्पैक्ट में पढ़ा है हैमर होते हैं और पिन होते हैं, इस printer में भी, क्योंकि ये भी मेरा एक इम्पैक्ट printer है, तो इस printer के भी हेड पे क्या होते हैं, पिन्स लगे होते हैं, जो कि कैरेक्टर का निर्माण करता है, जो कैरेक्टर का फॉर्म करता है। कौन करता है, पिन। ठीक है, the computer memory sends one character at time to printed by the printer. ठीक है, there is a carbon between the pin and the paper. आप लोग समझ पा रहे हो? आप लोग एक बार समझो, जैसे हम लोग कार्बन कॉपी के ऊपर कुछ लिखने से पहले कार्बन लगा देते हैं, फिर कार्बन के ऊपर जब हम लोग लिखते हैं, सेम टू सेम आप जितने पेपर्स नीचे लगाओगे और कार्बन के ऊपर आप प्रेशर दोगे, कार्बन के ऊपर जैसे ही आप प्रेशर दोगे और जो भी लिखना चाहते हो वो क्या होता है, आपके कार्बन के थ्रू उस पेपर के ऊपर छप जाता है। तो इसमें क्या होता है, डॉट, Dot matrix के ऊपर क्या होता है, आपके printer के हेड पे पिन लगा होता है। ठीक है, और जो पेपर आप लोग लगाते हो तो पिन और पेपर के बीच में कार्बन होता है, तो जितने बार आप कैरेक्टर छापना चाहते हो उतने बार पिन जो होता है कार्बन के ऊपर स्ट्राइक करता है। जैसे ही पिन कार्बन के ऊपर स्ट्राइक करता है, जो चीज़ आप लिखना चाहते हो वो किसके ऊपर छप जाता है, पेपर के ऊपर छप जाता है। ठीक है, The words get printed on the paper when pin strikes the carbon. ठीक है, ये समझ गए वर्ड्स कैसे प्रिंट होता है। जैसे ही पिन मेरा कार्बन के ऊपर स्ट्राइक करता है तो वर्ड्स जो है किसके ऊपर छप जाता है, पेपर के ऊपर। तो हम लोगों को ये चीज़ माइंड में रखना है, Dot matrix printer के ऊपर क्या होते हैं, पिन, जो पिन होता है और जो पेपर होता है जिस पे हम लोगों को आउटपुट चाहिए, मतलब जो हम लोग का टेक्स्ट चाहिए, उस दोनों के बीच में एक कार्बन लगा होता है। जब भी हम लोग कभी कोई वर्ड, कोई कैरेक्टर को छापना चाहते हैं, उतने बार वो जो पिन है वो कार्बन के ऊपर स्ट्राइक करता है, जो हम लिखना चाहते हैं वो किसके ऊपर छप जाता है, पेपर के ऊपर छप जाता है। ठीक है, there are generally 24 pins, तो इसमें जनरली कितने पिन होते हैं, 24। तो ये माइंड में रखना है। ठीक है, तो <clears throat> Dot matrix printer बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप लोग को आ सकता है। क्वेश्चन आपको कैसे बनेंगे, what is dot matrix printer, ये आपका बड़ा क्वेश्चन, मतलब 4 मार्क्स 6 मार्क्स में भी आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। अ, इसके, इसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस के बारे में बोलिए, इसके स्ट्रक्चर को डिफाइन करिए। तो इसके स्ट्रक्चर को आप लोग डिफाइन कर सकते हो। तो इसके जो पिन होते हैं वो हेड पे होते हैं और पिन और पेपर के बीच में कार्बन होता है, तो वो ये स्ट्राइक करता है। तो इस लाइन से आप इसके स्ट्रक्चर्स को भी अलग से लिख सकते हो। क्लियर? ओके, अब हम लोग थोड़ा और कुछ जानते हैं Dot matrix, because मैंने बोला कि ये आपका, अ, 6 मार्क्स में भी आ सकता है, तो इतना कम लिखने से आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, तो आपको थोड़ा डिटेल्स में डिस्क्राइब करना पड़ेगा। ठीक है, a dot matrix printer is the oldest type of printer. ये क्या है, ओल्डेस्ट टाइप ऑफ printer है and one of the good example of computer printer that prints by direct impact of ink soaked cloth ribbon against the paper. Okay, much like the print mechanism of typewriter. The इसमें क्या होता है, टाइपराइटर में भी हम लोग करते हैं, जो मेरा, जो भी कुछ हम लोग लिखना चाहते हैं और वो जो पेपर लगा होता है, टाइपराइटर I think आप लोग सब देखे होंगे, अ, जहाँ पे एक ऊपर में कीबोर्ड टाइप होता है जिसके ऊपर हम लोग को प्रेस करना पड़ता है और वो जो पेपर और आप जो लिखते हो उसके बीच में एक पिन लगा होता है। वो पिंक क्या होता है, वो रिबन के, अ, रिबन लगा होता है या पिंक, उस पर बार बार वो स्ट्राइक करता है और जो भी आप प्रिंट करना चाहते हो वो किसके ऊपर छप जाता है, पेपर के ऊपर छप जाता है। तो ये चीज़ हम लोग किसकी में पढ़े थे, इम्पैक्ट में भी पढ़े थे। तो Dot matrix printer तो एग्जाम्पल ही है इम्पैक्ट का। ठीक है, तो ये इस तरह का एक ट्री चलता आया है कि printer के दो टाइप होते हैं, इम्पैक्ट, इम्पैक्ट में हुआ कैरेक्टर, कैरेक्टर में हुआ Dot matrix. तो जो इम्पैक्ट के कुछ कुछ कैरेक्टर जो होंगे वो Dot matrix में मिलेंगे ही, क्योंकि ये इम्पैक्ट printer है। क्लियर? तो आप टाइपराइटर जिस तरह का होता है उस तरह का Dot matrix भी printer भी होता है। ठीक है, The printer head moves in, printer का जो हेड होता है जहाँ की पिन लगा होता है, in up and down motion और run back and forth of the paper. क्या होता है, printer के जो पिन लगे होते हैं वो क्या करता है, जब भी आपको पेपर पे छापना होता है उसके pin up down up down करते हैं। जैसे आप टाइपराइटर में देखते हो, जब भी कभी उनको छापना होता है क्या करते हैं, उनके पिन आप देखो कि उनके स्ट्रक्चर को वो आपको बाहर से ही दिखेगा, उनके pin up down up down motion में करते हैं, जिससे क्या होता है आपका टेक्स्ट पेपर के ऊपर छपता जाता है। ठीक है, these are called impact printer because printing involves the use of mechanical pressure where the pin against the ink ribbon strike on the paper. Clear? इस हम लोगों ने पढ़ा था इम्पैक्ट में क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैकेनिज्म होता है जिसकी वजह से मेरा पिन जो है या हैमर जो है रिबन के ऊपर टकराता है, जिससे मेरा प्रिंटिंग हो जाता है। The print can be produce by varied fonts and arbitrary graphics in the form of dots. इसमें क्या होता है, जो प्रिंट होते हैं सबसे पहले पेपर के ऊपर आप, आ, का आपका डॉट का क्रिएशन होता है, फिर डॉट को कंबाइन करके हम लोग एक कैरेक्टर या फिर एक टेक्स्ट बनाते हैं। Clear? These dot are produce by tiny metal pins. ये डॉट कहाँ से आता है? ये टाइनी मेटल पिंस और wires driven back and forth और up and down by the power of tiny electromagnetic और सोलेनॉइड। ये आपका स्ट्रक्चर है, आप लोग ध्यान दोगे। इसमें क्या होता है, जो आपका डॉट का क्रिएशन होता है, जब डॉट को हम लोग कंबाइन करते हैं तो एक कैरेक्टर बनता है। तो ये डॉट कहाँ से आता है, तो डॉट आने का क्या है, एक टीनी टाइनी मेटल पिंस होते हैं, टाइनी मेटल पिंस जिसके थ्रू आपका डॉट बनता है। वो क्या करता है, अप डाउन अप डाउन करता है, जो कि डॉट जो है आपका एक टेक्स्ट में या फिर एक कैरेक्टर में फॉर्म हो जाए। Clear? Okay. The printer head continuously moves and print only one vertical text line at a time. ठीक है, एक वर्टिकल टेक्स्ट को एक बार में प्रिंट करता है। यही मेरा Dot matrix है। I hope आप लोगों को Dot matrix किसे कहते हैं, इसके स्ट्रक्चर क्या होते हैं, ऑल थिंग्स जो छोटे-छोटे पार्ट है वो क्लियर हुए होंगे। अब इसके हम लोग एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में देखते हैं। Advantages of dot matrix printer. तो जब भी आप लोगों से एग्जाम में पूछेगा एक्सप्लेन Dot matrix printer, तो आप लोग उसके डेफिनेशन के साथ साथ आप स्ट्रक्चर पार्ट भी डिफाइन करोगे और उसके साथ साथ एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस पार्ट भी डिफाइन करोगे। Clear? Advantages can print on multi part और कार्बन कॉपीज। ये क्या होते हैं, मल्टी पार्ट और कार्बन कॉपीज की तरह ये प्रिंट करते हैं। इसकी कॉस्ट जो होते हैं पर पेज बहुत लो होते हैं क्योंकि ये ओल्डेस्ट मेथड है, थोड़े स्लो है। ठीक है। Can be used on continuous form paper, useful for data logging. क्या होते हैं, आप लोग टाइपराइटर में देखते हो एक ही पेपर पे आपका पूरा आ, ची-, आ, मतलब प्रिंट होता रहता है, तो कंटिन्यूस फॉर्म ऑफ पेपर में ये लिखते हैं। जैसे आप टाइपराइटर में देखते हो, आपको आगे लिखना होता है तो आप पेपर को थोड़ा ऊपर करते हो, फिर इतने पार्ट में लिखते हो। तो ये क्या होता है, कंटिन्यूसली फॉर्म ऑफ पेपर में ये प्रिंट करते हैं। रिलायबल और ड्यूरेबल होता है, मतलब भरोसेमंद होता है, आप काम करोगे तो ये अटकेगा नहीं। ये ओल्डेस्ट मेथड है। अब इससे बहुत सारे एडवांस मेथड, एडवांस printer भी आ गए हैं। इस सबको हम लोग वन बाय वन स्टडी करेंगे। तो ये आप इसका एडवांटेजेस के तौर पे देख सकते हो। डिसएडवांटेजेस क्या है, नॉइजी है, मतलब आप बहुत आवाज़, बहुत शोर करता है। जब भी आप प्रिंट करते हो तो ये शोर बहुत ज़्यादा करता है, ठीक है। लिमिटेड प्रिंट क्वालिटी, जो प्रिंट क्वालिटी होते हैं वो उसके उतने अच्छे नहीं होते हैं, ठीक है। लो प्रिंटिंग स्पीड, स्पीड इसकी ख़राब होती है। Limited colour printing, colour printing इसमें कम होते हैं, या तो ब्लू कर सकते हो, ब्लैक, इसमें लिमिटेड होता है, ठीक है। तो यही इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। I hope आप लोग को समझ आया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इम्पैक्ट printer के लाइंस printer के बारे में देखेंगे और उसी के साथ साथ नॉन इम्पैक्ट printer को भी डिफाइन करेंगे, ठीक है। Thanks for watching. कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.